हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम क्लास थर्ड EVS का हाफ ईयरली का sample paper सॉल्व करेंगे ताकि आपको पता चले कि आपका पेपर किस टाइप से पूछा जाता है और आप अपने एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर पाएँ। आपके पेपर का सबसे पहला पार्ट होता है ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग। इसमें आपको एक पिक्चर दे रखी है, पिक्चर के अंदर कुछ एनिमल्स हैं, आपको बताना है कि इनमें से वाइल्ड एनिमल कौन से हैं और डोमेस्टिक एनिमल कौन से हैं। देखिए बच्चों, जो एनिमल जंगलों में रहते हैं उनको कहा जाता है वाइल्ड एनिमल, और जो हमारे घर में हमारे साथ रहते हैं जिनको हम पाल सकते हैं उनको कहा जाता है डोमेस्टिक एनिमल। तो आपके सामने में एनिमल कौन कौन से हैं? ये है हॉर्स, ये लायन है, ये हैन है, ये parrot, rabbit, dog and snake. अब आपको बताना है कि इनमें से वाइल्ड एनिमल कौन से हैं और डोमेस्टिक एनिमल कौन से हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वाइल्ड एनिमल की। तो इनमें से वाइल्ड एनिमल है लायन और स्नेक, और डोमेस्टिक एनिमल्स हैं hen, horse, rabbit, dog and parrot. अगला क्वेश्चन है observe the picture and write their name. आपके सामने पिक्चर दे रखी है, आपको बताना है कि इसको क्या कहते हैं। तो इसका आंसर होगा ये क्या है, हैंडपंप है। अगली फोटो को ऑब्जर्व करके बताइए कि क्या है। तो देखिए बच्चों, ये क्या है, फैमिली है, जिसमें जहाँ पर दादा दादी हैं, मम्मी पापा हैं, चाचा चाची हैं, बुआ वगैरह सब रहते हैं। उस फैमिली को क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है जॉइंट फैमिली। इस फोटो में आपको बताने की कौन सी बर्ड है, तो इसका नाम है, ये है ईगल। अब आप बताइए कि इस व्हीकल को क्या कहा जाता है, तो इसका आंसर होगा ये है एम्बुलेंस। और इस फ्रूट को क्या कहा जाता है, तो इसका नाम होगा ये है पाइनएप्पल। पेपर का अगला पार्ट है आपका आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है choose the correct option and fill the blank. आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दे रखे हैं, सही ऑप्शन की हेल्प से आपको ब्लैंक कंप्लीट करना है। सबसे पहला क्वेश्चन है the dash brings our letter. आपसे पूछा जा रहा है कि हमारे लेटर्स कौन लेके आता है, पोस्टमैन या फिर कारपेंटर। तो इसका आंसर क्या होगा, पोस्टमैन। अगला क्वेश्चन है our dash is our first school. हमारी फर्स्ट स्कूल कौन सी होती है, फैमिली या फिर नेबर। तो इसका आंसर होगा हमारी फर्स्ट स्कूल होती है हमारी फैमिली। अगला क्वेश्चन है we make butter and curd from. आपसे पूछा जा रहा है कि हम बटर और कर्ड किसकी हेल्प से बनाते हैं, जूस या फिर मिल्क। तो इसका आंसर होगा हम बटर और कर्ड किसकी हेल्प से बनाते हैं, मिल्क की हेल्प से बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है वाइल्ड एनिमल लिव इन। अब जैसे आपसे पूछा जा रहा है कि जो जंगली जानवर होते हैं वो कहाँ रहते हैं, जंगल में या फिर घर में। तो इसका आंसर होगा वो कहाँ रहते हैं, जंगल में। अगला क्वेश्चन है nest is the dash for birds. अब आपसे पूछा जा रहा है कि जो घोंसला होता है वो चिड़िया का क्या होता है, हाउस या फिर प्लेग्राउंड। तो देखिए बच्चों, जो घोंसला होता है वो चिड़िया का घर होता है, वहाँ पर चिड़िया रहती है। अब आपसे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है give two examples utensil use for cooking, मतलब खाना बनाने के लिए जो हम बर्तन काम में लेते हैं उसके दो एग्जाम्पल बताइए कि हम कौन कौन से बर्तन काम में लेते हैं। तो इसका आंसर होगा फ्राइंग पैन एंड तवा। उसके बाद में आपसे पूछा जा रहा है fuels used in vehicle. Vehicle में हम कौन कौन से फ्यूल को काम में लेते हैं, दो एग्जाम्पल बताने हैं आपको। तो इसका आंसर होगा पेट्रोल एंड डीजल।
अगला क्वेश्चन है where you can find these animals. तो आपके सामने कुछ एनिमल्स दे रखे हैं जैसे कि cow, goat, sheep, cat, bird, crow and parrot. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये एनिमल्स हमको कहाँ देखने को मिलते हैं, लैंड में कौन देखने को मिलते हैं और स्काई में कौन होते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं लैंड की। तो लैंड में कौन कौन से देखने को मिलते हैं? Cow, goat, sheep and cat. और स्काई में कौन दिखते हैं हमको? Bird, crow and parrot. अगला क्वेश्चन है each part of a house has different types of object. तो देखिए बच्चों, हमारे घर के अलग अलग पार्ट में अलग अलग टाइप की चीज़ें रखी जाती हैं, लेकिन आपको बताना है यहाँ पर जो सबसे अलग है। जैसे कि हम बात करते हैं बेडरूम में, तो बेडरूम में कौन कौन सी चीज़ें होती हैं? बेड होता है, ड्रेसिंग टेबल होती है, अलमीरा होती है, लेकिन जो गैस स्टोव है वो किचन में होता है, बेडरूम में नहीं होता। अगला क्वेश्चन है कि हमारे ड्राइंग रूम में क्या क्या होता है? सोफ़ा होता है, टेबल होता है, टेलीविज़न होता है, बकेट तो नहीं होता, ड्रेसिंग टेबल होता है। तो देखिए बच्चों, हमारे ड्राइंग रूम में बकेट नहीं होता, बकेट कहाँ होता है? बाथरूम में होता है। अब आपसे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये क्वेश्चन आपका चार नंबर का है। आपसे पूछा जा रहा है मैच द फॉलोइंग. एक तरफ आपको वर्कर दे रखा है और दूसरी तरफ बता रखा है कि वो क्या काम करते हैं, what they do. अब आपको बताने कि डॉक्टर क्या करते हैं। तो देखिए, paints the house, repair shoes and slippers, treat sick people and cut the hair. तो देखिए बच्चों, डॉक्टर क्या करते हैं? ट्रीट सिक पीपल, जो बीमार होते हैं उनका इलाज करते हैं। बार्बर क्या करता है? कट द हेयर, वो बाल काटने का काम करता है। कॉबलर क्या करता है? रिपेयर शूज़ एंड स्लीपर्स। और पेंटर क्या करता है? Paints the house. Paper का अगला पार्ट आपका डिस्कवरी ऑफ फैक्ट। अब आपसे यहाँ पे ट्रू एंड फॉल्स पूछा जा रहा है। जो ट्रू है उसके सामने टी लिखना है और जो फॉल्स है उसके सामने एफ लिखना है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है children who can not speak and hear should not go to school. मतलब जो बच्चे जो बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते, क्या उनको स्कूल नहीं जाना चाहिए? तो ये क्या है? फॉल्स है, उनको भी स्कूल जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है birds can fly but can not walk. मतलब जो चिड़िया होती है वो केवल उड़ सकती है, चल नहीं सकती, तो ये भी फॉल्स है। अगला क्या है? A house protect us from wild animal and rain. तो देखिए बच्चों, जो हमारा घर होता है वो हमें जंगली जानवरों से बचाता है, बारिश से बचाता है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा ट्रू। अगला क्वेश्चन है vegetarians eat both meat and vegetables. अब आपसे पूछा जा रहा है जो वेजिटेरियंस होते हैं क्या वो मीट और वेजिटेबल दोनों खाते हैं? तो ये क्या है? फॉल्स है, क्योंकि जो वेजिटेरियन होते हैं वो केवल वेजिटेबल्स खाते हैं। और अगला क्वेश्चन है we can live without water. मतलब कि हम पानी के बिना रह सकते हैं, तो ये क्या है? फॉल्स है, हम पानी के बिना नहीं रह सकते। अब आपसे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है how do keep your house clean. आपसे पूछा जा रहा है कि आप अपना घर किस तरीके से साफ रखेंगे, तो इसका आंसर होगा I keep my house clean by keeping the things at proper place and throwing waste in dustbin. तो देखिए जो चीज़ें हैं उनको सही जगह पर रख के और जो कचरा होगा उसको डस्टबिन में डाल के मैं अपने घर को साफ रखूँगी। अगला क्वेश्चन है how did Chhotu use the pipe. जो छोटू था उसने पाइप को किस तरीके से यूज़ में लिया।
इसका आंसर होगा Chhotu made his home in the pipe, he slept there and dried the clothes, he also prepare the food near the pipe. तो देखिए बच्चों, छोटू ने पाइप के अंदर अपना घर बना रखा था, वो वहीं पे सोता था, अपने कपड़े सुखाता था और पाइप के साइड में जो छोटी सी जगह थी वहाँ पर उसने अपना किचन बना रखी थी जहाँ पे वो खाना बनाता था। अगला क्वेश्चन है, in what ways do animal move from one place to another. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एनिमल किन तरीकों से अपनी एक जगह से दूसरी जगह पे मूव करते हैं। तो इसका आंसर होगा animal move from one place to another in following ways, जैसे कि animal like cow, dog etcetera walk by feet. तो जैसे काउ है, डॉग है, वो क्या करते हैं, अपने पाँव पे चलते हैं। अगला क्या है, birds fly from one place to another. तो जो चिड़िया होती है, जो बर्ड्स होती हैं, वो क्या करती है, फ्लाई करती है। फिशेज स्विम इन वाटर, जो फिशेज होती हैं वो स्विम करके एक जगह से भी दूसरे जगह जाती हैं। Animals like kangaroo, frog etcetera jump to move. अब जैसे कंगारू है, फ्रॉग्स है, वो एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए क्या करते हैं, जंप करते हैं। और animals like lizard, snake etcetera crawl to move. अब ये जो लिजर्ड है, स्नेक है, इस, इस टाइप के एनिमल को एक जगह से दूसरे जगह पे मूव करने के लिए क्या करना पड़ता है, क्रॉल करना पड़ता है, मतलब कि वो रेंग के जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, write names of some sources of water, draw one natural and one man made source of water. तो यहाँ पर आपको बताना है, कुछ सोर्सेज बताने हैं जहाँ से हमको पानी मिलता है, और आपको ड्रॉ करना है one natural source of water और one man made source of water. तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं सोर्सेज ऑफ वाटर की, हमको पानी कहाँ कहाँ से मिलता है। तो इसका आंसर होगा रिवर से मिलता है, वेल से मिलता है, pond, rain, lake, tap etcetera. तो इन सारी जगहों से हमको पानी मिलता है। अब आपको ड्रॉ करना है नेचुरल सोर्स ऑफ वाटर, मतलब कि नेचर से जो हमको पानी मिलता है वो कहाँ से मिलता है। तो इसका आंसर होगा, हम यहाँ पे रिवर को ड्रॉ करेंगे। जो रिवर होती है वो क्या है, नेचुरल सोर्स ऑफ वाटर, हमको नेचर से मिलती है और हम यहाँ से पानी लेते हैं। अगला आपसे पूछा जा रहा है man made source of water, मतलब कि ऐसा सोर्स बताना है जो कि इंसानों ने बनाया है। तो इसका आंसर क्या होगा, हम यहाँ पे टैप को ड्रॉ करेंगे क्योंकि जो टैप होता है वो हमने बनाया है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, man made source of water. तो इस तरीके से आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो बच्चों आज की वीडियो में हमने आपकी क्लास थर्ड EVS का हाफ ईयरली का सैम्पल पेपर सॉल्व किया। I hope ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करना है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.